नमस्कार दोस्तों, सेवेंथ क्लास एनसीईआरटी geography का ये दूसरा चैप्टर है inside our earth, हमारी पृथ्वी के अंदर क्या है उसके बारे में हम जानेंगे। जैसे ये हम देखते हैं पृथ्वी के अपर पार्ट्स को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं क्रस्ट, इसको क्रस्ट जिसको भूपरपट्टी भी बोलते हैं। और इसके जस्ट बाद जो है ये मेंटल वाला एरिया होता है, इसको बोलते हैं मेंटल। और इसके अंदर जो होता है इसको बोलते हैं कोर, इसको कोर बोलते हैं, इसको मेंटल बोलते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं क्रस्ट यानी कि इसको भूपरपट्टी या परपट्टी बोलते हैं, भूपरपट्टी, भूपरपट्टी। और ये मेंटल हो गया, ये आपको कोर हो गया। तो मेंटल को मेंटल ही बोलते हैं और इसको कोर को क्रोड भी बोलते हैं, hindi में इसको क्रोड बोलते हैं, इसको मेंटल लिखते हैं। क्या ये पृथ्वी के अंदर पृथ्वी का ऐसा स्ट्रक्चर है, ये हम देखते हैं। सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि ये जो क्रस्ट है ये सबसे अपर पार्ट जो है वो क्रस्ट का है, ये बहुत ही कम, ये सबसे थिनेस्ट लेयर होता है और सबसे अपर मोस्ट लेयर भी होता है। सबसे ऊपरी परत क्या है, ये क्रस्ट वाला जो है, ये क्रस्ट जो है ये सबसे ऊपरी परत क्रस्ट का होता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है सब मोटी जो परत है उसके जस्ट बाद उसको हम बोलते हैं मेंटल। तो ये मेंटल जो है दूसरा लेयर हुआ और तीसरा लेयर क्या हुआ, कोर हुआ, जिसको hindi में हम क्रोड बोलते हैं। अब देखिए जैसे ये क्रस्ट हुआ तो हम क्रस्ट में क्या देखते हैं, सबसे ऊपर वाला जो ये पार्ट है ये आपका क्रस्ट है। दूसरा ये क्या है, ये पार्ट जो है ये आपका पूरा मेंटल है। मेंटल देखिएगा तो आपको 2900 देखिएगा किलोमीटर में, ये आपको पढ़ना भी है। सबसे पहले हम देखते हैं क्या कोर के बारे में हम जानते हैं कि कोर जो है, कोर यहाँ पे आपको दो तरह का कोर आपको पढ़ना है। एक तो आउटर कोर, मेंटल के जस्ट नीचे जब हम आते हैं, मेंटल के नीच-, नीचे जब हम जाते हैं और क्या है ये आउटर कोर है, ये बाह्य क्रोड है, ठीक है। और अंदर वाला जो है इनर कोर है। तो है क्या ये सब, तो ये क्या है, सबसे इनरमोस्ट क्या है, ये कोर है। सबसे अंदर का जो पार्ट्स है अर्थ में वो क्या है, कोर है, ठीक है। सबसे ऊपरी परत क्या है, क्रस्ट है। तो हम क्रस्ट के बारे में देखते हैं क्या है। The upper most layer over the earth surface is called the crust. तो क्रस्ट के बारे में समझ गए क्या है, सब, सबसे ऊपरी परत, ऊपरी एवं पतली परत भी है, पतली भी है, पतली परत क्या है, तो ये किसका है, तो आपको क्रस्ट का है, ठीक है। फिर देखते हैं क्या, it is the thinnest of all layers. ये जितना भी है, जैसे मेंटल है या कोर है, इस सब में सबसे पतला कौन है, तो आपका क्रस्ट सबसे पतला है। तो ये क्या है, सबसे ऊपरी एवं पतली परत है। क्या है कि आप समुद्री वाले इलाका में या हम लोग रहते हैं वो सब क्या है, ये आपको क्रस्ट के ऊपर ही रहते हैं। तो क्रस्ट हम देखते हैं क्या कि जैसे आप क्रस्ट जो है आप समझते हैं क्रस्ट क्या है, 35 किलोमीटर तक कॉन्टिनेंट में जाइएगा, यानी कि महाद्वीप में, ऐसे ये आपका क्या हुआ, ये कॉन्टिनेंट वाला पार्ट्स है, ये कॉन्टिनेंट्स वाला पार्ट्स है, ठीक है। तो ये कॉन्टिनेंट में देखेंगे क्या कि इसकी मोटाई किसका, क्रस्ट का, ध्यान देना है किस चीज का मोटाई, तो क्रस्ट का। और ये क्या है, ओशियन वाला इलाका है, ये ओशियन वाला इलाका है, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या कि इसमें जब मोटाई, यानी कि इसके समकक्ष अगर इसका मोटाई देखते हैं तो क्या है, ये 35 किलोमीटर तक क्या है, ये मोटा है, ठीक है। ये जब इसके डीप में जाएंगे तो ये क्या है, इसके गहराई में जैसे जाएंगे ये तो इसकी मोटाई क्या हो जाएगी, 35 किलोमीटर। किस में, तो कॉन्टिनेंट में, ठीक है। कॉन्टिनेंट में जब हम जाएंगे यानी कि महाद्वीप में जाएंगे, महाद्वीप में जाएंगे तो क्या है, इसकी मोटाई 35 किलोमीटर तक। और महासागर में यानी कि जब हम ओशियन में जाएंगे तो ओशियन फ्लोर से जब इसको हम देखते हैं तो इसका मोटाई क्या हो जाएगा आपका, 5 किलोमीटर तक। माने समझ में आ रहा है ना इसको, ये मोटाई हुआ ये। तो कहने का अर्थ क्या है कि हम जब महाद्वीप में जाते हैं तो इसका मोटाई क्रस्ट का 35 किलोमीटर तक है। और महासागर में जब हम जाते हैं, महासागर, महासागर, महासागर में जब जाते हैं तो इसका मोटाई कितना है, 5 किलोमीटर तक। इसको शायद आप समझे हुएगा। ये क्या है, जो है सबसे अंदर क्या है, ये कोर है। तो सबसे अंदर कोर है ये। ये बना कोर किस किस चीज से बना हुआ है इसको हम देखते हैं। यानी ये निकेल और फेरस से बना हुआ है। फेरस मतलब लोहा होता है, निकिल और लोहा से ये बना हुआ है। निकिल प्लस लोहा से क्या है, बना हुआ है। कौन सा बना हुआ है, तो ये कोर बना हुआ है, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या, जैसे हमने ये बताया तो ये कॉन्टिनेंट जो है, कॉन्टिनेंट, तो कॉन्टिनेंट जो बना हुआ है वो किस किस चीज से मिलकर बना हुआ है, तो ये सियाल से मिलकर बना हुआ है। इसको सियाल बोलते हैं। सियाल मतलब सिलिका सिलिका plus aluminium, silica plus aluminium से मिलकर के ये महाद्वीप का जो क्रस्ट है वो बना हुआ है। किस किस से? सिलिका और एल्युमिनियम से मिलके बना हुआ है। वहीं जब महासागर में जाते हैं तो महासागर वाला क्या है? ये सिलिका और प्लस मैग्नीशियम से मिलकर के बना हुआ है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? सीमा भी बोलते हैं, सीमा। तो इसको क्या बोलते हैं? कॉन्टिनेंटल को सियाल बोलते हैं और ओसेनिक को यानी कि ओशियन वाले पार्ट्स को क्या बोलते हैं? सीमा बोलते हैं। शायद आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अब इसको हम देख लिए। अब आगे हम देखते हैं, ये आपका क्या है? ओशियन वाला पार्ट्स है, ये आपका कॉन्टिनेंट वाला पार्ट है। तो कॉन्टिनेंट क्या है? सियाल है कॉन्टिनेंट। तो कॉन्टिनेंट में क्या है आपको बताया है, सिलिका और एल्युमिनियम से मिलकर के बना हुआ है, इसलिए इसको सिलिका और प्लस एल्युमिनियम से मिलकर के ये बना हुआ है। वहीं ओशियन वाले पार्ट्स में जब जाते हैं तो ये किस किस चीज़ से मिलकर बना हुआ है? तो सीमा यानी कि ये भी सिलिका और प्लस मैग्नीशियम से मिलके बना हुआ है। तो इस, इसलिए इसको वर्ल्ड में सबसे गहरी खान कहाँ है? साउथ अफ्रीका में। It is about 4 kilometre. वो खान कितनी गहराई में है? तो 4 किलोमीटर जो है वो गहराई में है। ठीक है। In search for oil engineers have dug a hole about 6 kilometre deep. कहने का अर्थ क्या है कि इंजीनियर लोग जो है ऑयल के यानी कि तेल के खोज में, पेट्रोलियम जो बोलते हैं उसके खोज में क्या है, 6 किलोमीटर तक जा चुका है, यानी कि खोद चुका है। ठीक है, खोद चुका है। टू रीच टू, देखते हैं क्या है, to reach to the centre of the earth, यानी कि अर्थ के अगर हम सेंटर में जाते हैं, ये अर्थ है तो अर्थ के सेंटर मतलब ये क्या हुआ, कोर के तरफ, यानी कि कोर में पूरा तरह जाना तो संभव नहीं है, लेकिन अर्थ के जब हम सेंटर की तरफ जैसे बढ़ते हैं तो क्या होता है, which, which is not possible, यहाँ जाना संभव नहीं है। You will have to dig a hole 6000 kilometre, यानी कि 6000 kilometre deep on the ocean floor, यानी ओशियन फ्लोर से, ओशियन फ्लोर क्या है, ओशियन फ्लोर में जब हम जाते हैं ना तो आपको 6000 किलोमीटर तक आपको खोदना पड़ेगा। तो कहने का अर्थ क्या है, वर्ल्ड का सबसे डीपेस्ट माइन कहाँ है, तो आपको साउथ अफ्रीका में है। इसको देखिएगा कि साउथ अफ्रीका में सबसे डीपेस्ट माइन है, कितना किलोमीटर तक, तो 4 किलोमीटर तक डीप है। और इंजीनियर लोग कहाँ तक जा चुका है तेल के खोज में, तो आपको 6 किलोमीटर तक जा चुका है। ठीक है, इस the crust forms only 1%। अब हम देखते हैं ये जो क्रस्ट जो बना हुआ है, जो ये जो आपका क्रस्ट जो बना हुआ वो क्या है, वन परसेंट जो है अपने वॉल्यूम का। फिर से देखते हैं, क्रस्ट जो बना हुआ है वन परसेंट क्या है, वन परसेंट अपने, ये पूरा अगर हंड्रेड परसेंट है तो ये वन परसेंट है, ठीक है। फिर देखते हैं ये क्या है, एट्टी फोर परसेंट है। तो सबसे ज्यादा क्या है, मेंटल है। और कोर जो है, कोर में जाएंगे तो ये क्या है, फिफ्टीन परसेंट तक कोर है। तो शायद क्या है, वॉल्यूम का क्या है, वन परसेंट तक क्रस्ट है पूरे आयतन का। जैसे ये पूरा अर्थ हुआ तो कहने का अर्थ है इसका वॉल्यूम जो है, इसका आयतन, उसका कितना परसेंट क्रस्ट है, कितना परसेंट तक क्रस्ट है, तो वन परसेंट तक, यानी कि एक परसेंट तक आपका क्रस्ट हो गया। और मेंटल क्या हुआ, पूरा वॉल्यूम का यानी कि आयतन का चौरासी परसेंट तक हो गया आपका मेंटल। और कोर क्या हुआ, पंद्रह परसेंट तक हो गया। अब हम आगे देखते हैं। तो कहने का अर्थ है, इसको समझ गए तो क्या है, the crust forms only one percent of the volume of the earth, 84% consists of the mantle and 15% makes the core. The radius of the earth is 6371 kilometer. आगे क्या कर रहा है, the radius of the earth is 6371 kilometre. तो ये देखते हैं, ये आपका अर्थ है, अर्थ का रेडियस ये पूरा क्या हुआ, पूरा डायमीटर हो जाता है, इसका आधा रेडियस होता है यहाँ। तो कहने का क्या अर्थ है, यहाँ से यहाँ बीच सेंटर से जब देखते हैं तो ये आपका रेडियस हुआ। तो कह रहा है the radius of the earth, तो अर्थ का ये रेडियस है, तो ये रेडियस कितना है, तिरसठ सौ इकहत्तर, यानी कि सिक्सटी थ्री सेवेंटी वन किलोमीटर तक क्या है, इसका रेडियस है। तो इसको समझे हुएगा। अब क्या है कि जैसे हम क्या करते हैं कि सेंटर में इसके जाते हैं, अर्थ के जब सेंटर में जाते हैं, कहने का अर्थ है कि जब हम कोर के तरफ जब हम जाते हैं, कोर में जाते हैं तो क्या होता है, कोर में टेम्परेचर और प्रेशर बढ़ जाता है। तो बहुत ज़्यादा क्या होता है, कोर का टेम्परेचर और प्रेशर क्या है, बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसको समझे हुइएगा। रॉक्स एंड मिनरल्स के बारे में समझते हैं। रॉक्स यानी कि शैल क्या है एवं खनिज क्या है। शैल, रॉक्स मतलब होता है शैल एवं और खनिज।
तो हम किसे कहते हैं, तो इसको हम देखते हैं। The earth's crust is made up of various types of rocks. कहने का अर्थ क्या है, विभिन्न तरह के क्या है, तरह तरह के भी बोल सकते हैं इसको कि रॉक्स से मिलकर क्या है, अर्थ का क्रस्ट बना हुआ है। अर्थ का जो क्रस्ट बताए हैं वो अर्थ का जो क्रस्ट बना हुआ है तरह तरह के शैलों के मिलने से, तरह तरह के शैलों के मिलने से, यानी कि एक ही तरह के शैल नहीं है, तरह तरह के शैल जो है मिलकर क्या करते हैं, किसका, क्रस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, निर्माण करते हैं। ठीक है, फिर देखते हैं तो फिर निर्माण करते हैं, कौन सा मिलकर करते हैं, तो बहुत तरह का शैल यानी कि बहुत सारा रॉक्स जो मिलता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक्स जब मिलता है तो क्या होता है, क्रस्ट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसका फॉर्मेशन होता है। तो फिर रॉक्स को हम, रॉक्स किसे कहते हैं, इसको हम देखते हैं। Any natural mass of mineral matter that makes up the earth crust is called a rocks. अब हम है भूपरपट्टी क्या है, बहुत तरह के खनिज पदार्थों से मिलकर बन रहा है। किसी भी खनिज पदार्थ, बहुत सारा खनिज पदार्थ जो मिलकर के बन रहा है। अब जैसे यहाँ क्या है, बहुत तरह का खनिज पदार्थ जो है मिलके क्या होता है, बनता है। एनी नेचुरल मास यानी कि किसी भी प्राकृतिक पिंड को हम क्या बोलेंगे, उसको हम क्या बोलते हैं, रॉक्स बोल बोलेंगे। रॉक्स हम किसे कहते हैं, तो रॉक्स के बारे में हम क्या समझेंगे, कहने का अर्थ क्या है, any natural mass of minerals यानी कि किसी भी तरह के क्या होता है, प्राकृतिक खनिज पदार्थों को क्या होता है, तरह तरह के जो खनिज परपट्टी को बनाने वाले यानी कि ये क्रस्ट को बनाने वाले किसी भी खनिज पदार्थों के प्राकृतिक पिंड को क्या बोलते हैं, यानी कि नेचुरल मास को क्या बोलते हैं हम, रॉक्स बोलते हैं। ठीक, तो रॉक्स समझ गए। Rocks can be of different colour, size and texture. क्या है, डिफरेंट कलर का हो सकता है, साइज का, डिफरेंट साइज का और टेक्सचर जो है उसका बनावट भी, यानी कि विभिन्न तरह के कलर, आकार एवं क्या होता है आधार पर क्या ये हो सकता है, ये तरह तरह का हो सकता है। ठीक है, there are three major types of rocks. अब देखते हैं इस रॉक्स के बारे में। अब हम जानते हैं कि रॉक्स, रॉक्स से क्या है, बहुतों तरह का क्या है, तरह तरह के विभिन्न प्रकार के रॉक्स से मिलकर के अर्थ का क्रस्ट बना है। अब हम क्या कहते हैं कि रॉक्स के बारे में जानेंगे कि रॉक्स क्या है। तो तीन तरह के रॉक्स होते हैं। एक तो होते हैं इग्नियस रॉक्स होते हैं, इग्नियस रॉक्स होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं और मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं। इसको hindi में हम बोलते हैं आग्नेय, आग्नेय, आग्नेय शैल बोलते हैं, आग्नेय शैल कहते हैं। और सेडिमेंट्री मतलब होता है आदि, अवसादी, इसको शैल बोलेंगे।
और मेटामॉर्फिक को क्या बोलते हैं? का, कायांतरित, कायांतरित शैल इसको, ठीक है। तो देखते हैं तीन तरह का आपका क्या हुआ कि ये रॉक्स हुआ। अब देखते हैं क्या, व्हेन द मोल्टन मैग्मा, अब मैग्मा हम समझते हैं, पहले मैग्मा हम कहते किसको है उसको पहले जानते हैं। जैसे ये आपका मैग्मा चैम्बर है, ये अर्थ हुआ, ये अर्थ में ये अंदर जो है ये मैग्मा है, ठीक है। ये मैग्मा क्या है, हमेशा क्या होता है, इसका मूवमेंट होते रहता है। ये क्या होता है, मोल्टन फॉर्म में रहता है, यानी कि ये क्या है, पेस्ट टाइप में समझिए कि इसको पेस्ट टाइप से ये बिल्कुल रहता है, ये अर्थ के अंदर, और ये मूव करते रहता है, ये मैग्मा मूव करते रहता है। क्यों? हमने ये पढ़ा कि कोर में जैसे जाते हैं तो क्या होता है, वहाँ पे टेम्परेचर जो है बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर होता है, तो टेम्परेचर के साथ साथ क्या है, प्रेशर भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। और यहाँ क्या होता है, प्रेशर जब बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं से ये मैग्मा तो निकलना चाहेगा। जैसे ये अर्थ का पूरा ये सरफेस हुआ, तो जहाँ पे अर्थ का सरफेस कमजोर पड़ता है, ठीक है, ये अर्थ का जैसे ये सरफेस है, यहाँ पे मैग्मा का मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। क्यों हो रहा है कि यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, टेम्परेचर के साथ साथ प्रेशर भी पड़ रहा है। तो देखते हैं प्रेशर कुकर में जैसे प्रेशर बढ़ता है तो उसके बाद जो है प्रेशर निकलता है, नहीं निकलने पर ब्लास्ट हो जाता है कहीं ना कहीं से, तो उसको बाहर प्रेशर को निकलना है, यानी कि दबाव को बाहर निकलना है। अब क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे अर्थ का ये बहुत ही मोटी परत है और बहुत ही मोटी परत है, ठीक है। अब इसको हम देखते हैं, और यहाँ पे ये, ये मोल्टन मैग्मा है। अब क्या होता है, यहाँ पे इसको जो पतला जब परत देख रहे हैं ना, ये परत, इसके अपेक्षा अब इसको थोड़ा सा और बना देते हैं पतला। यहाँ पे इसको पतला परत पड़ा और यहाँ तक जो है मैग्मा जो है मूव कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे ये परत ये पतला पड़ा तो ये क्या करता है, ऊपर से इसको क्या करता है, इससे बाहर जो है ये निकल आता है, ये मैग्मा बाहर निकल आता है। जैसे ये अंदर है तो क्या हुआ, मैग्मा है, और ये जैसे बाहर निकलेगा अर्थ सरफेस से, सॉरी अर्थ सरफेस से जैसे ये बाहर निकलेगा तो हम इसको क्या बोलते हैं, बाहर निकलने के बाद इसको हम लावा बोलते हैं। तो इग्नियस रॉक्स के बारे में हम थोड़ा बहुत और जानते हैं। तो इग्नियस रॉक्स के बारे में हम थोड़ा बहुत और जानते हैं तो हमको और ज़्यादा जाकर के क्लियर होगा। तो इग्नियस रॉक्स क्या होता है कि अग्नेय शैल हम किसको बोलते हैं, किसको कहते हैं, ये क्या होता है, इसको यहाँ समझते हैं, ठीक है।
तो क्या है, when the molten magma cool to become solid, क्या होता है, ठंडा होने के बाद में क्या होता है, ये सॉलिड हो जाता है। कौन सॉलिड हो जाता है, तो वो मैग्मा जो है, मैग्मा जो है अंदर भी सॉलिड हो जाता है या बाहर निकलने के बाद सॉलिड हो जाता है, दोनों तरह का। तो हमको पढ़ना है इग्नियस रॉक्स के दो टाइप्स के बारे में पढ़ना है। तो पहले देखते हैं, when the molten magma cools it's become solid, क्या होता है, ठंडा होकर के क्या होता है, ये ठोस में परिवर्तित हो जाता है। ये जैसे ठंडा कैसे, जैसे बाहर निकला मैग्मा, बाहर निकला, ठीक है, मैग्मा चेंबर से जैसे बाहर निकला और ठंडा होने के बाद में क्या होगा, ठोस हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल सॉलिड हो। Thus formed are called igneous rocks, क्या होता है उसके बाद यही क्या होता है, इग्नियस रॉक्स कहलाता है। बोलते हैं प्राइमरी रॉक्स भी बोलते हैं, यानी कि प्राथमिक शैल भी बोलते हैं, प्राथमिक, प्राथमिक शैल, प्राथमिक शैल बोलते हैं, यानी कि igneous. Two types of igneous rocks क्या होता है, इंट्रूसिव रॉक्स मतलब क्या हो गया, जो अंदर, यानी कि कहने का अर्थ क्या है कि अंतर्भेदी शैल और एक बहिर्भेदी शैल होता है। तो इंट्रूसिव का क्या हो जाएगा, ये अंदर जो जाकर के ये होता है तो इसको बोलते हैं अंतर्भेदी, अंतर्भेदी यानी कि अंदर जो है क्या होता है, ये ठंडा होता है उसको वो, और ये क्या होगा, धीरे धीरे ठंडा होता है। और एक को वो क्या कहते हैं, एक्सट्रूसिव। एक्सट्रूसिव का अर्थ क्या हो जाएगा, बहिर्भेदी, बाहर, बहिर, बहिर्भेदी, तो बहिर्भेदी हो जाएगा, बहिर्भेदी, इसको शैल रॉक्स मतलब इसको भी शैल बोलिए, शैल, ठीक है। The intrusive rocks and extrusive rocks, तो अंतर्भेदी शैल और बहिर्भेदी। तो अंतर्भेदी क्या होता है, बहिर्भेदी, उसके पहले हम जानते हैं क्या कि क्या है इग्नियस, सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री या, अ, मेटामॉर्फिक क्या है, ये कहाँ से आया है ये वर्ड। तो इग्नियस का क्या अर्थ होता है, ये इग्नि लैटिन वर्ड्स क्या है, इग्निस, इग्नियस ये वर्ड जो आया है ये लैटिन वर्ड से आया है, ठीक है। ये इग्नियस मीन्स क्या होता है, फायर, यानी कि आग। इग्नियस मीन्स क्या होता है, आ, फायर, क्या होता है, आग होता है, ठीक है। सेडिमेंट्री मतलब क्या होता है, ये, ये भी लैटिन वर्ड से ही लिया गया है सेडिमेंट्री। ये सेडिमेंट्री लैटिन वर्ड्स क्या है, सेडिमेंटम, सेडिमेंटम, सेडिमेंटम का अर्थ क्या है होता है, सेटल डाउन, मतलब क्या होता है, स्थिर, स्थिर होता है इसका अर्थ। और मेटामॉर्फिक क्या है, ये ग्रीक वर्ड है। ये दोनों क्या है, ये दोनों आपका लैटिन वर्ड से है, लैटिन वर्ड्स है। और ये क्या है आपको ग्रीक वर्ड्स है। कौन ग्रीक वर्ड्स है, मेटामॉर्फोज, ठीक है, या मेटामॉर्फोस, ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है, चेंज, यानी कि परिवर्तन, ये परिवर्तित होता है, ठीक है। एक तो एक्सट्रूसिव बताए हैं और दूसरा क्या बताए हैं, तो इंट्रूसिव का अर्थ क्या होता है, अंतर्भेदी। इंट्रूसिव का अर्थ क्या होगा, ये आपका एक्सट्रूसिव। मैग्मा कभी-कभी क्या होता है, ये अंदर क्या होता है, जम जाता है, ठीक है, ये अंदर ही जम जाता है। तो अंदर जब जम जाएगा तो क्या होगा, अंदर जमता है तो ये धीरे धीरे ये प्रोसेस होता है, धीरे धीरे ठंडा होगा, धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे ये ठंडा होता है। इससे क्या होता है, इसका दाना जो होता है क्या, बड़ी दानों वाली हो जाती है, दाना जो है बड़ा बड़ा इसका होता है, ठीक है। और एक्सट्रूसिव में क्या होता है, जैसे क्या हुआ, ये मैग्मा जैसे बाहर आया, लावा के रूप में आया बाहर, और यहाँ क्या होगा, लावा के रूप में, और यहाँ क्या होता है कि बहुत ही जल्दी से ये क्या होता है, ठंडा हो जाता है। इसलिए इसका दाना क्या होता है, महीन दानों वाला, बहुत छोटा छोटा दाना होता है इसका, बहुत छोटा छोटा दाना होता है। तो इसको आप समझे होइएगा अच्छे से। तो हम फिर देखते हैं सेडिमेंट्री को देखते हैं। तो सेडिमेंट्री देखने के पहले हम देखते क्या हैं, जैसे हम सिक्स क्लास में पढ़े थे डेन्यूडेशन के बारे में, डेन्यूडेशन, डेन्यूडेशन, अनक्षादन, ये सब पढ़े थे। तो सबसे पहले हम वेदरिंग को हम देखे थे, वेदरिंग देखे थे, फिर क्या देखे थे, इरोजन देखे थे, और उसके बाद क्या, डिपोजिट। तो सेडिमेंट्री रॉक्स में क्या होता है, ये जो है वेदरिंग में क्या होता है कि जैसे क्या हुआ, कोई रॉक्स है, रॉक्स पे क्या हुआ, पानी पड़ा या किसी भी तरह जो है ये चटक जाता है, टूट जाता है, और टूटने के बाद क्या होता है, ये धीरे धीरे ये नीचे जो है, जैसे टूटा छोटा छोटा टुकड़ा में हुआ, ये नीचे आना शुरू होता है। तो ये जो टूटना हुआ उसको हम वेदरिंग बोल दें, वेदरिंग कहेंगे। इरोजन क्या हुआ, ये जब नीचे गिर रहा है उसको हम इरोजन कहते हैं, और एक जगह जाके जमा हो जाता है, इसको हम साधारण भाषा में इसको हम क्या बोलते हैं, डिपोजिशन बोलते हैं, ठीक है, डिपोजिशन, ठीक है। तो ये हुआ। अब हम आगे देखते हैं इसको। Rocks Roll down, crack and hit each other and are broken down into small fragments. कहने का क्या अर्थ है, रॉक्स क्या है, शैल क्या है, चट्टान क्या होता है, रोल डाउन यानी कि लुढ़क कर क्या होता है, या क्रैक्स हो जाता है, या चटक कर क्या होता है, या एक दूसरे से टकरा कर वो छोटे-छोटे क्या होता है, महीन दानों में क्या होता है, चेंज हो जाता है, छोटा-छोटा टुकड़ा में टूट जाता है। तो वो टूट जाता है, ये छोटा-छोटा टुकड़ा में जैसे टूटा, ये रॉक्स छोटा-छोटा टुकड़ा में जैसे टूटता है, टूटने के बाद में क्या होता है, ये बन जाता है सेडिमेंट, यानी कि ये बन जाता है अवसाद। फिर से समझते हैं, रॉक्स क्या है, छोटे-छोटे टुकड़े में टूटा, कैसे टूटा, तो रोल डाउन होके, क्रैक होके या हीट होके। कहने का अर्थ क्या है, लुढ़क करके ऊपर से जैसे पत्थर गिरता है पहाड़ से, देखते हैं तो वो जैसे गिरा, गिरने के बाद में क्या हुआ, वो समझाने के लिए बोले ऐसे, तो वो टूट गया। टूटने के बाद में क्या हुआ, जैसे टकराया तो वो महीन दाना हो जाता है, और तो वो महीन दाना जो होता है उसको हम क्या बोल कहते हैं, उसको बोलते हैं सेडिमेंट। सेडिमेंट्स का अर्थ क्या होता है, अवसाद। तो ये बन गया अवसाद। hindi इसलिए लिख रहे हैं कि इंग्लिश ऑलरेडी इसमें है। These small particles and deposited by winds, water, क्या होता है, वाटर पानी के द्वारा, हवा के द्वारा क्या होता है, ये एक जगह कलेक्ट हो जाता है, एक जगह जमा हो जाता है। दीज लूज, ठीक है, sediments are compressed and hardened to form layers of rocks. क्या होता है कि जैसे कंप्रेस्ड होगा, जैसे दबाव पड़ता है, दबाव पड़ेगा तो क्या होता है, वो हार्ड हो जाता है। अब जैसे ये महीन दाना हुआ, ठीक है, अब क्या होता है इस पर, ये क्या कह रहा है, जैसे इस पर दबाव पड़ता है तो दबाव पड़ने के बाद क्या होगा, जैसे यहाँ पे प्रेशर पड़ा, ठीक है, ये प्रेशर पड़ा तो प्रेशर ऑलरेडी इस पर पड़ रहा है, तो दबाव होने के बाद क्या हो जाता है, ये दबाव हुआ, शैल क्या होता है, कठोर हो जाता है, ठीक है। अब आप समझे होइएगा इसको, ये धीरे धीरे परत बाई परत जो है बनने लगता है। जैसे यहाँ ये सेल, ये मान लेते हैं ये सेडिमेंट आया, ये अवसाद एक जगह जमा हुआ, फिर आया, फिर अवसाद इसके ऊपर जो है जमा हुआ, फिर इसके ऊपर अवसाद, तो परत बाई परत क्या होता है, अवसादों का बनना शुरू हो जाता है। तो होने से क्या होता है, प्रेशर जैसे पड़ेगा, प्रेशर पड़ने के बाद क्या होता है, ये हार्ड हो जाता है, ठीक है, कठोर हो जाता है।
तो इसको शायद आप समझे हुइएगा अच्छे से। These types of rocks are called sedimentary rocks. तो सेडिमेंट्री रॉक्स समझ के किसको कहते हैं? Example sandstone is made up from grains of sand. अब हम देखते हैं क्या कि जैसे बलुआ पत्थर रेत के दानों से बनी होती है। These types of rocks are called sedimentary rock, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल सैंडस्टोन, इस यानी कि इसको hindi में बोलते हैं बलुआ, बलुआ पत्थर, पत्थर। तो बलुआ पत्थर क्या है? बलुआ पत्थर क्या है? तो देखिए made from grains of sand, क्या है? रेत के दानों से क्या है? बनती है, ठीक है। May also contain fossils of plants, animals and other microorganism that once lived on them. कहने का अर्थ क्या है, ये अवसादी यानी कि सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे बनता है वो हम जान गए। और उस सेडिमेंट पे यानी कि वो अवसाद पे क्या होता है, हो सकता है कि वहाँ पे प्लांट्स रहा हो, ठीक है, वहाँ पे एनिमल रहा हो और छोटे-छोटे क्या है माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी वहाँ रहे हो, वो भी दब करके क्या होता है, क्या बन जाता है, उसी सेडिमेंट में परत बाई परत उसके ऊपर भी बन जाता है। तो पुनः क्या होता है, ये रॉक, प्लांट्स, एनिमल और माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो जीवाश्म होता है वो उन पर कभी रहा करते थे, उस पर भी दब करके क्या होता है, ये होता है रॉक्स ब्रेक हुआ, ठीक है, ब्रेक हुआ या किसी भी तरह से ब्रेक हुआ या ऊपर से गिर गया या टकरा करके टूट गया, उसको हम समझने के लिए सिर्फ ब्रेक हम लिखते हैं। तो रॉक क्या हुआ, ब्रेक हुआ, ब्रेक होने के बाद में क्या हुआ, ये धीरे धीरे एक जगह क्या हुआ जा करके कलेक्ट हो जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स, साधारण भाषा में इसको हम कहते हैं। इसी सेडिमेंट्री रॉक्स में क्या होता है, प्लांट्स, एनिमल और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो इस पर कभी रहा करते थे वो भी दब जाते हैं, डेड होने के बाद दब जाते हैं। तो हम फॉसिल्स के बारे में हम थोड़ा हम जानते हैं। ये फॉसिल्स है, फॉसिल्स का अर्थ क्या होता है, इसको हम कहते हैं जीवाश्म। फॉसिल्स मतलब क्या होता है, जीवाश्म। जीवा रॉक्स में, रॉक्स में क्या होता है कि ये एनिमल, प्लांट्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो दब जाता है, प्लांट्स पौधा प्लस एनिमल प्लस जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ये दब जाता है किसके परत में, तो रॉक्स के परत में, ये सब रॉक्स के परतों में, परतों में दब जाता है, ठीक है, दब जाता है। तो बहुत सारा क्या है, एनिमल्स यानी कि जंतु या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है ना दब गए है, तो उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम जीवाश्म बोलते हैं, ठीक है। तो the remains of the dead plants and animals trapped in, in the layers of rocks are called. देखिए ट्रैप्स, इसमें क्या होता है, फंस जाता है। ट्रैप्स मतलब क्या होता है, फंस जाना या इसमें दब जाता है। क्या होता है, ये प्लांट जो है, ये मृत पौधे और पशु, ये क्या होता है, रॉक्स के लेयर में जो है दब जाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम फॉसिल्स यानी इसको hindi में बोलते हैं जीवाश्म। तो समझ गए, sedimentary rocks can change, igneous rocks and sedimentary rocks can change in into metamorphic rocks under great heat and pressure. देखिए सेडिम इग्नियस रॉक्स कैसे होता है, अब तो आप सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में समझ गए, इग्नियस समझ गए, बहुत ही आसान है। तो जैसे प्रेशर, टेम्परेचर बढ़ा और टेम्परेचर के साथ साथ क्या होता है, प्रेशर भी बढ़ा, तो ये क्या होता है, इग्नियस और प्लस सेडिमेंट्री रॉक्स क्या होता है, चेंज हो, हो जाता है किसमें, मेटामॉर्फिक, मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज हो जाता है, मेटामॉर्फिक रॉक्स में ये चेंज हो जाता है। कैसे, जैसे प्रेशर क्या हुआ, प्रेशर और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ने के बाद क्या होता है, इग्नियस रॉक्स यानी कि आग्नेय शैल और सेडिमेंट्री रॉक्स और अवसादी शैल किस चीज़ में चेंज हो जाता है, मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज हो जाता है। जैसे clay change in the slate, clay क्या है, चिकनी मिट्टी क्या किस चीज में, स्लेट में चेंज हो जाता है। लाइम स्टोन चेंज हो जाता है मार्बल में। तो क्ले किस चीज में चेंज हो जाता है, स्लेट में, और लाइम स्टोन चेंज हो जाता है मार्बल में। ठीक, तो समझ गए इसको। और फिर देखते हैं, जैसे ये आपको रेड फोर्ट लाल किला है, तो लाल किला को हम देखते हैं, the Red Fort is made of red stone, यानी कि लाल क्या बोलते हैं, बलुआ पत्थर, लाल बलुआ पत्थर से ये क्या है, बना हुआ है रेड फोर्ट। लाल बलुआ पत्थर से क्या है, ये लाल किला बना हुआ है। अब ये देखते हैं क्या, ये ताजमहल आगरा का, ये किस चीज से बना हुआ है? तो ताजमहल को क्या देखते हैं कि ये जो है व्हाइट मार्बल यानी कि सफेद मार्बल से बना हुआ है, संगमरमर से ये क्या है, बना हुआ है। अब आगे हम देखते हैं, अब देखते हैं रॉक साइकिल के बारे में हम थोड़ा बहुत हम जान लें कि रॉक साइकिल किसको कहते हैं। बाहर निकलता है तो क्या होता है, इग्नियस रॉक में चेंज हो जाता है। बाहर निकले या अंदर चेंज होता या अंदर रहता है तो वो क्या होता है, ये भी मैग्मा क्या होता है। फिर ये मैग्मा क्या होता है, जैसे चेंज हुआ ये रॉक्स क्या है, फिर जो है वेदरिंग या इरोजन के कारण क्या होता है, फिर से सेडिमेंट जो है जमा होता है और सेडिमेंट्री रॉक्स में चेंज होता है। फिर वो सेडिमेंट्री रॉक्स और इग्नियस रॉक्स मिलकर के क्या होता है, मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज होता है। फिर मेटामॉर्फिक रॉक्स क्या होता है, क्या ज़्यादा हाई टेम्परेचर और प्रेशर पड़ने पर क्या होता है, ये मेल्ट हो जाता है। ये मेल्टिंग के बाद फिर से मैग्मा में चेंज हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, रॉक साइकिल कहते हैं। तो हमको आशा है कि आप समझे होइएगा। फिर से हम, हम थोड़ा बहुत पाया जाता है वो उसका यूज हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ है। इसका उपयोग क्या है, फ्यूल्स में करते हैं, ईंधन में करते हैं, ईंधन, ईंधन में इसका यूज करते हैं। जैसे ईंधन में क्या, जैसे कोयला हुआ, कोयला का यूज होता है। फिर जो है नेचुरल गैस, नेचुरल गैस मतलब प्राकृतिक, प्राकृतिक गैस है, नेचुरल गैस। और फिर क्या होता है, पेट्रोलियम में, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम में ये क्या होता है, चेंज हो जाता है। जैसे उद्योगों में देखते हैं वर्कों के रूप में, जैसे लोहा है, लोहा, आयरन और लोहा, एल्युमिनियम, सोना, यूरेनियम, ये सब क्या है, मिनरल्स तो है। जैसे ये क्या हुआ, ये आयरन या इसको हम एफ भी लिखते हैं, आयरन हुआ, लोहा, एल्युमिनियम, ए एल एल्युमिनियम और, अ, गोल्ड, सोना और यूरेनियम, ठीक है। ये सब क्या है, ये इन सब चीज़ों में क्या होता है, इसका यूज होता है। तो, तो हमको आशा है कि आप इसको अच्छे से समझे होइएगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें।